नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे Gajendra moksha stotra का जाप। अगर आप घर में सुख, समृद्धि और शांति बनाए रखना चाहते हैं तो Gajendra moksha stotra का जाप आपके लिए बहुत लाभदायक होएगा। हिंदू धर्म के अनुसार विभिन्न मंत्रों और स्तोत्रों के जाप से घर में सुख और शांति तो आती है, कई समस्याओं से छुटकारा भी मिलता है। मंत्रों का जाप वास्तव में मस्तिष्क को शांति प्रदान करता है, कई पापों से मुक्ति दिलाकर मनोकामना की पूर्ति करता है। जब बात आती है स्तोत्र के जाप की तो तब ऐसे मंत्र और स्तोत्र को गीता में बताया गया है कि जिसके घर में शांति आने के साथ आर्थिक स्थिति भी सुधरती है। ऐसे ही स्तोत्र में एक है Gajendra moksha stotra का जाप करना। पुराणों के अनुसार इस स्तोत्र का जाप करने से व्यक्ति कर्ज से मुक्त हो जाता है और साथ ही किसी की संकट में मुक्ति मिल जाती है। हिंदू धर्म के प्रथम ग्रंथ श्री भगवत गीता के दूसरे, तीसरे और चौथे अध्याय में गजेंद्र स्तोत्र का वर्णन किया गया है। इसमें कुल तैंतीस श्लोक दिए गए हैं। इस स्तोत्र में हाथी और मगरमच्छ के साथ हुए युद्ध का वर्णन किया गया है और Gajendra moksha का स्तोत्र करने से आपके ऋण से मुक्ति जल्दी ही मिल जाती है। यदि Gajendra moksha का पाठ नियमित रूप से ब्रह्म मुहूर्त में किया जाए तो किसी भी बड़े भी से बड़े से कर्ज से मुक्ति मिल जाती है। मान्यता है कि कर्ज कर्ज से मुक्ति पाने का सबसे बड़ा उपाय इस स्तोत्र का पाठ करना है। यह ऐसा अबोध उपाय है कि जिससे बड़ा से बड़ा कर्ज सिद्ध उतर जाता है, संकटों से मुक्ति मिल जाती है। Gajendra moksha का पाठ किसी भी बड़ी से बड़ी बाधा से बाहर निकल से मदद करता है। ऐसा माना जाता है कि यदि व्यक्ति इस स्तोत्र का पाठ करता है तो स्वयं भगवान विष्णु उनकी बाधाओं को हर लेता है और उसके लिए कठिन काम भी आसान हो जाते हैं। यदि पति पत्नी बीच लड़ाई होती है तो इस स्तोत्र का पाठ अत्यंत लाभदायी होता है। इस स्तोत्र का पाठ से बड़ी बड़ी लड़ाइयों से भी छुटकारा पाया जा सकता है। इस स्तोत्र का पाठ पितरों के मुक्ति का मार्ग पसंद करता है। ऐसा माना जाता है कि इस स्तोत्र का पाठ करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है और उनके स्वर्ग का मार्ग प्रशस्त होता है। इस स्तोत्र के जाप से मुक्ति का धाम माना जाता है। इस प्रकार Gajendra moksha का पाठ सभी के लिए फलदायी होता है और सूर्योदय से पहले ब्रह्म मुहूर्त में उसका पाठ करना चाहिए।